Hello students, welcome back to my channel, your channel Puneet Sir Ki Pathshala। और आज बात करने वाले हैं अगले पांच क्वेश्चंस की। जी हां, Mathematics का स्टैंडर्ड पेपर cbse के द्वारा जो पब्लिश किया गया था वेबसाइट पर, उसके हम अगले पांच क्वेश्चंस लेके आ गए हैं। इसका मतलब हम लोगों ने दस क्वेश्चन तक कर लिया था ऑब्जेक्टिव टाइप, एक नंबर वाले क्वेश्चन। अब आगे के पांच क्वेश्चन करने वाले हैं, यानी इलेवन से लेकर पंद्रह तक के क्वेश्चंस आज इस लेक्चर में आपके कंप्लीट हो जाएंगे। तो बिना देरी किए इस लेक्चर को शुरू करते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, टेंशन वाली बात नहीं है, वो एक नंबर वाले क्वेश्चंस जो आपको पूरे के पूरे आने चाहिए वो आज इस लेक्चर को देखने के बाद समझ में भी आ जाएंगे। और इससे रिलेटेड जैसे भी क्वेश्चंस आएंगे आपके एग्जाम में अगर आते हैं तो, तो भी आपको सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। The sine of an angle, किसी भी एंगल का साइन होगा साइन थीटा, वो कितना दिया हुआ है four upon five. Sine of an angle is given as four by five. Which of these could be the measurement of the sides of the triangle? तो सबसे पहली चीज इन, इन ऐसे सवालों में पता है आपको ऑप्शन को देख के क्वेश्चंस को सॉल्व करना चाहिए। देखो सबसे लॉन्गेस्ट साइड जो होगी, सबसे लॉन्गेस्ट साइड जो होगी वो तो हमारी हाइपोटेन्यूज होगी। अब आप एक काम करो, अब साइन का रेशियो निकाल लो, फोर बाय फाइव आ रहा है। अब साइन क्या होता है? साइन होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। यानी अगर मैं बात करूं ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है, तो अगर ये एंगल थीटा है, अगर ये वाला एंगल थीटा है तो ये बेस हो जाता है, ये हाइपोटेन्यूज हो जाता है और ये परपेंडिकुलर हो जाता है। तो अब हमारा यहां पर बेस और हाइपोटेन्यूज, सॉरी बेस और परपेंडिकुलर फिक्स नहीं है, बेस कुछ भी हो सकता है, परपेंडिकुलर भी कुछ भी हो सकता है। तो जब हमारा फिक्स नहीं होता तो हम दोनों का रेशियो निकाल लें हाइपोटेन्यूज के साथ। देख लो easily, five by nine, five by nine या फिर आ गया फोर बाय नाइन, क्या five by four by five के बराबर है? नहीं है, इसका मतलब ये वाला तो पॉसिबल नहीं है। इसके बाद ये चेक कर लो, एक बार आ जाएगा रूट फोर्टी वन अपॉन फाइव और sorry five by root forty one और ये आ जाएगा four by root forty one, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। इसके बाद आ जाएगा, अ, सिक्स अपॉन टेन और एक बार आ जाएगा एट अपॉन टेन, तो ये हो जाएगा टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा, तो थ्री बाय फाइव ये नहीं आ रहा है साइन के बराबर, यानी ये हो जाएगा फोर और ये हो जाएगा फाइव, ये आ जाएगा। इसका मतलब ये तो आ रहा है, इसका मतलब ऑप्शन ये सही है। तीसरा ऑप्शन भी चेक कर लो, eight upon four root forty one और ten upon four root forty one, जो कि पॉसिबल नहीं है। इसका मतलब सही ऑप्शन क्या है? Option number C. इन ऐसे क्वेश्चनों को ऑप्शन के साथ ही खे-, खेल लिया करो, ठीक है। क्या है? साइन की वैल्यू किसके बराबर होती है? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज के बराबर होती है। और परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज चेक कर लो इसमें। अब ये मत बोलना सर कि सबसे छोटी साइड बेस होगी क्या, ऐसा नहीं होता है।
बेस डिसाइड करता है ये एंगल। अगर मैं इस एंगल की बात कर रहा हूं, मान लो ये एंगल x है, तो बेस ये हो जाएगी फिर इस एंगल के लिए। तो यहां पर हमारा फिक्स क्या हो सकता है, सिर्फ हाइपोटेन्यूज हो सकता है। यहां बच्चे गलती करते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, question number 12। The marks obtained by a set of student, uh, in an examination are recorded in the group frequency table. The maximum number of student are found to be in the range of seven to seventy to eighty. इसका मतलब जो मैक्सिमम रेंज जहां मिली है वो कहां मिली है, 70 टू 80, मुझे नहीं पता वो कितनी मिली है, ठीक है। Uh, if the number of student in the ranges before and after 70 to 80 range are equal, मतलब इसके ऊपर वाली और इसके नीचे वाली रेंज के बराबर हैं, यानी अगर ये x है तो ये भी क्या हो जाएगा, x हो जाएगा। बहुत बढ़िया, मतलब हमारे पास F1 की वैल्यू पता नहीं है, लेकिन हमको पता है F0 की वैल्यू x दी है और F2 की वैल्यू कितनी दी है, x दी है, क्योंकि दोनों बराबर रेंज में। यानी यहां पर मोड वाला फंडा पूछा जा रहा है, बिल्कुल सही sir. Mode of the data क्या होगा, which of the following is the mode of data. Mode of का फॉर्मूला क्या होता है, मोड का फॉर्मूला होता है L plus F one minus F zero upon two times of F one minus F zero minus F two. तो कुछ इस तरह से हमारे पास फॉर्मूला आता है और इसको मल्टीप्लाई कर दिया जाता है एच से। अब आपको सबकी वैल्यू पता होना चाहिए कि कौन किसको बता रहा है। तो यहां पर यह होता है एल, यानी lower limit of the modal class. Modal class आपके सामने है, उसकी लोअर लिमिट आपके सामने है, बिल्कुल सही। फिर आपका आता है कि एफ वन, एफ वन मतलब frequency of modal class, F zero होता है उसके प्रीवियस वाली और एफ टू होता है उसके बाद वाली, यानी प्रीसीडिंग। तो बस यहां पर आपका खेल हो गया, क्योंकि एफ जीरो और एफ टू की वैल्यू तो सेम है। हम एफ वन को एफ रहने देते हैं और एफ नॉट को हमने एक्स मान लिया है। तो देखो मोड का फॉर्मूला हो जाएगा एल, एल की मतलब lower limit of the modal class will be equal to 70, तो 70 प्लस ऑफ कितना हो जाएगा एफ वन, तो एफ वन को एफ मान लो, माइनस, अ, एफ जीरो को भी एक्स माना है क्योंकि एफ टू और एफ जीरो बराबर हैं, और 2 times of F minus of F naught को भी एक्स मान लिया है और एफ टू को भी एक्स मान लिया है, और एच को मल्टीप्लाई करेंगे यानी 10 को multiply. What is H? H is nothing but upper limit minus lower limit, class size, ठीक है। तो m will be equal to 70 plus f minus x upon ये हो जाएगा 2f minus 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 plus हो जाएगा 2x इंटू कितना हो जाएगा 10। बहुत बढ़िया, इन दोनों में से 2 कॉमन ले लो तो आ जाएगा m is equal to 70 plus f minus x upon 2 common f minus x into 10।
तो ये हो जाएगा इंटू टेन, बहुत बढ़िया। अब f माइनस एक्स से f माइनस एक्स कैंसिल, बचा कितना, m is equal to seventy plus ten upon two, two one जा टू, टू फाइव जा टेन, आंसर आएगा seventy plus five, that is equal to seventy five, and this is your answer. B is the correct answer. Mode of the data is 75। बहुत बढ़िया, चेक कर लेना आप लोग, चेक जरूर कर लेना कि सही है कि गलत है। अगला क्वेश्चन 13 है, in the figure below a unit square R O S T, R O S T, ठीक है, यूनिट स्क्वायर मतलब इसकी एक मीटर या एक सेंटीमीटर या एक किलोमीटर है, ठीक है। Inscribe in a circular sector, ठीक है, एक सर्कुलर सेक्टर है हमारे पास, इसका एंगल थीटा नहीं दिया हुआ है हमारे पास, बहुत बढ़िया, ठीक है, ये एंगल नहीं दिया है हमारे पास theta. Along with the above information, which of the, which of these sufficient to find the area of POQ? POQ इसका एरिया निकालने के लिए, तो बेटा इसका एरिया निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता है theta upon 360 into pi R square. R नहीं है, थीटा नहीं है, आर कैसे निकलेगा, थीटा कैसे, थोड़ा सा समझते हैं। तो अगर हमारे पास आर की वैल्यू आ जाए तो आर मतलब पी ओ ये है, आर निकलेगा, ये भी पी ओ हो जाएगा, ओ पी मतलब ओ क्यू और ओ पी बराबर होगा। आर कैसे निकलेगा, ये 1 सेंटीमीटर स्क्वायर है या 1 सेंटीमीटर है, ये भी 1 सेंटीमीटर, ये भी 1 सेंटीमीटर, या 1 मीटर, 1 मीटर, 1 मीटर। तो अगर मैं इसकी डायगोनल को ज्वाइन कर दूँ, हाँ सर बिल्कुल सही आ गया। अगर मैं इसकी डायगोनल को ज्वाइन कर दूँ, अगर मैं इसकी डायगोनल को ज्वाइन कर दूँ तो वो रेडियस होगा, तो रेडियस तो मेरे को मिल जाएगा इस पर्टिकुलर से, आर तो मिल गया भैया, आर की वैल्यू है वन, वन यूनिट, आर की वैल्यू 1 है, नहीं नहीं सर आर की वैल्यू ये 1 है, ये भी 1 है, तो बच्चों ये हो जाएगी वन रूट टू, यानी आर की वैल्यू मेरे पास रूट टू आ जाएगी। आर तो मेरे पास आ गया, R will be equal to root of two unit, R is equal to root two unit, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, अगर आर रूट टू यूनिट है, हम्म, तो आपको किसका एरिया निकालना है, एरिया ऑफ पी क्यू। भाई थीटा तो लगेगा, चलो ये 90 डिग्री हो गया, ये 90 डिग्री तो ये नहीं पता, इसका कोई रिलेशन निकाल सकते हैं क्या हम? नहीं भाई साहब। तो यहाँ पर अब इंफॉर्मेशन क्या, the given information is sufficient, नहीं ये सफिशिएंट नहीं है, इस इंफॉर्मेशन से तो मैं नहीं निकाल सकता एरिया, तो ये तो नहीं है, गलत है। Area of square row, area तो हमको पता है ना, 1 इंटू वन, वन मीटर स्क्वायर, तो ये तो दिया ही हुआ है, इससे तो नहीं निकल पा रहा है, मतलब ये ऑप्शन भी गलत है। Radius of the sector P O Q, अब सेक्टर का रेडियस तो मैं ऑलरेडी गिवन है ना, तो मतलब ये भी गलत है भाई। तो आर्क लेंथ, हाँ अगर ये लेंथ मिल जाए अगर आर्क लेंथ मिल जाए तो हम निकाल सकते हैं theta upon 360 into two pi r is equal to arc length, और आर्क लेंथ निकल जाएगी, मिल गया तो हम आर को रखकर थीटा की वैल्यू निकाल सकते हैं। बिल्कुल सही, इसका सही जवाब होगा सी ऑप्शन। चेक कर लेना एक बार आप सभी लोग, ठीक है, मेरे हिसाब से ऐसे ही होना चाहिए। बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है फिनो, Fibonacci series sequence is a pattern in which each number is obtained by adding the previous two numbers. ठीक है, समझ गया। ये कंप्यूटर में भी हम लोग इस्तेमाल करते थे फिबोनाची सीरीज। जब मैं अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रहा था तो वहां पर है ना हमें प्रोग्राम बनाने पड़ते थे C, C plus plus, Java, Oracle, dot net के, तो उसमें फिबोनाची सीरीज का एक ऑप्शन आता था। फिबोनाची सीरीज कुछ नहीं होता, जैसे मान लो जीरो है, फिर अगला नंबर है वन, तो इन दोनों को प्लस करेंगे तो क्या आएगा वन, इन दोनों को प्लस करेंगे कितना आएगा टू, इन दोनों को प्लस करेंगे कितना आएगा थ्री, इन दोनों को प्लस करेंगे कितना आएगा फाइव, इन दोनों को प्लस करेंगे, इन दोनों को प्लस करेंगे थर्टीन। तो ऐसे फिबोनाची सीरीज बन जाती है मेरे ख्याल से, बिल्कुल सही। तो प्रीवियस नंबर को ऐड करने पर एक नंबर ऐसा जिसको प्रीवियस नंबर से ऐड करने पर दो नंबर को ऐड करने पर एक सीरीज तैयार होती है, उसको हम बोलते हैं फिबोनाची सीरीज। ठीक है, आगे बताओ भाई, आगे इंफॉर्मेशन करना क्या है। शोन बिलो द प्रेजेंटेशन, ठीक है, सीक्वेंस इन द स्क्वायर ग्रिड, मतलब स्क्वायर ग्रिड का मतलब समझते हो कि इसका एरिया दिया हुआ है या इसकी लेंथ दी है, मतलब ये लेंथ वन है तो ये भी लेंथ वन है, ये भी लेंथ वन है, ये भी वन लेंथ है। फिर इसके स्क्वायर की लेंथ कितनी है, ये वन वन, तो ये टू, ये भी टू, ये भी टू, ये भी टू, तो ये वन प्लस टू कितना हो गया थ्री, ये कितना वन टू थ्री फोर फाइव, तो ये फाइव है, ये भी फाइव है। आपसे बोल रहा है एरिया ऑफ शेडेड सेक्टर का वैल्यू कितना होगा, तो ये तो नाइंटी डिग्री होगा हंड्रेड परसेंट। इसका एरिया निकालने का है, तो इसका एरिया कैसे निकलेगा, इसका एरिया निकलेगा, रेडियस पता है क्या, रेडियस पता है क्या, तो ये फाइव और ये थ्री, फाइव प्लस थ्री कितना होगा एट, ठीक है, निकल जाएगा भाई, फाइव प्लस थ्री एट, तो radius will be equal to eight unit, ठीक है, एट यूनिट लिख देते हैं, डरना मत यूनिट नहीं लिखी तो, ठीक है। रेडियस कितना हो जाएगा एट यूनिट, तो हमारा एरिया हो जाएगा theta upon three sixty into pi r square. बहुत बढ़िया, थीटा की वैल्यू कितनी है ninety degree, ninety upon three sixty into pi r square, और आर की वैल्यू हमारे पास कितनी है गिवन एट, एट का स्क्वायर कितना हो गया सिक्सटी फोर, बहुत शानदार। नाइन वन जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, तो ये फोर बचा, जीरो से जीरो कैंसिल, फोर वन जा फोर, फोर वन जा फोर, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, तो आ गया sixteen pi, sixteen pi unit square या square unit, sixteen pi square unit is the area of the shaded region. Four pi नहीं है, सिक्सटीन पाई बिल्कुल सही, फोर्टी एट पाई, सिक्सटी फोर पाई भी नहीं हो सकता, तो आंसर है B, B option is the correct answer. Check कर लेना एक बार, बहुत बढ़िया आ रहा है समझ में, बहुत अच्छी बात है, नहीं आ रहा है कमेंट बॉक्स में करो।
अगला question, shown below the solid made by joining a right circular cylinder and hemisphere at the top. ठीक है, रेडियस कितना है? आर, तो इसका रेडियस और इसका रेडियस बराबर है, तो इसका सिलेंडर का भी रेडियस बराबर हो गया। आगे बताओ, हाइट नहीं दी है सिलेंडर की हाइट, सिलेंडर की हाइट को एक्स मान लो क्योंकि दिया है कि नहीं दिया है, नहीं दिया, ठीक है। The total surface area of the solid is equal to the surface area of the sphere with twice the radius of this solid. Okay, क्योंकि अब वो ये कह रहा है कि अभी जो रेडियस आर है, फिर से क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, the total surface area of the solid, इस टोटल सरफेस एरिया की बात करें तो वो किसके बराबर हो जाएगा? पहले तो टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, shown below solid made by joining right circular cylinder और हेमिस्फीयर। तो भैया हेमिस्फीयर ऊपर है तो हेमिस्फीयर का कर्व्ड सरफेस एरिया होता है टू पाई आर स्क्वायर, है ना, टू पाई आर स्क्वायर, बहुत बढ़िया। प्लस अब इसका, इसका सरफेस एरिया क्या होगा, तो एक तो कर्व्ड सरफेस एरिया और एक नीचे वाला एरिया, तो ये हो जाएगा curved surface area two pi R H और नीचे वाला सरफेस एरिया हो जाएगा पाई आर स्क्वायर। वो किसके बराबर होगा, is equal to the surface area of the sphere with twice the radius of the solid. मतलब अब इसी स्फीयर को लो, surface area of the sphere with twice, अब एक स्फीयर ले लो, स्फीयर का एरिया कितना होता है, फोर पाई आर डैश का स्क्वायर। आर डैश कितनी दी है उनने बोला आर डैश जो है ना वो इसी सॉलिड का जो रेडियस है उसका ट्वाइस है, मतलब ये आर डैश की value is equal to two times of R जो ये है, ठीक है, बहुत बढ़िया। तो हो जाएगा two pi R square plus pi R square, three pi R square plus two pi R H will be equal to four pi R square की value two times of R in का होल स्क्वायर। बहुत बढ़िया। तो टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा four R square, four four ज़ा sixteen, sixteen pi R square is equal to three pi R square plus two pi R H. बहुत बढ़िया। इन दोनों में से कॉमन ले लो, इसमें से टू पाई नहीं, इसमें से pi R common, pi R common, तो पाई आर कॉमन बचा कितना, three R plus two H is equal to sixteen pi R square. Pi से एक पाई कैंसिल, एक आर से एक आर कैंसिल, कितना बचा, बचा three R plus two H is equal to sixteen R. बहुत बढ़िया, three R plus two H is equal to sixteen R, three R plus two times of H is equal to sixteen R, three R इधर गया तो two H is equal to sixteen R minus three R, two H is equal to sixteen minus three कितना हो जाएगा, थर्टीन आर, तो हो जाएगा थर्टीन आर, तो एच की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थर्टीन आर अपॉन टू। मेरे ख्याल से एच की वैल्यू मेरे को मिल गई है, निकालना क्या था, which of the following gives the height of the cylinder in the above solid.
तो आंसर हमारा आया थर्टीन बाई टू, यानी थर्टीन बाई टू कितना हो जाएगा, six point five, six point five R, point में है ना पीछे ऑप्शन में सिक्स पॉइंट फाइव आर, तो आंसर होगा six point five R, six point five R centimetre is the value of X, six point five R मतलब six point five times of the radius of the curvature जो इस सॉलिड का है। एक बार चेक कर लेना इस आंसर को भी, जो कि आपके हमने फिफ्टीन क्वेश्चन तक करवा दिए हैं। तो I hope आपको ये लेक्चर समझ में आ गया। लेक्चर समझ में आ गया तो पसंद आ गया, पसंद आ गया तो लाइक कर दो, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर दो। क्लास इलेवेंथ के वीडियोस आने वाले हैं और सब्सक्राइब कर दो क्योंकि टेंथ के बाद इलेवेंथ शुरू कर देंगे। तब तक के लिए पढ़ते रहो, बढ़ते रहो, देखते रहो PUNEET SIR KI PATHSHALA। जय हिंद।